Hello friends, welcome to my kitchen. चलिए आज हम बना रहे हैं soup style drumstick potato curry, जो कि खाने में बहुत टेस्टी लगती है, बहुत ही हेल्दी वे से हम इसको बना रहे हैं। डिफरेंट है तरीका इसको बनाने का और खाने में राइस के साथ तो स्पेशली ये बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। और फ्रेंड्स, पूरा वीडियो देखिएगा, अगर आपको पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने लगभग 400 ग्राम Drumstick लिए हुए हैं। एक मैंने बड़ा पोटैटो लिया हुआ है और ये मैंने हरी मूंग की दाल छिलके वाली जो बनाई थी खाने के लिए, उसी का पानी सेपरेट किया है। मैंने ज़्यादा पानी डाल के कुक किया था और इतना पानी निकाल करके मैंने अलग कर लिया है। जिस तरीके से सूप में वेजिटेबल स्टॉक डलता है, उसी तरीके से हम इस सब्जी में इस पानी का यूज़ करेंगे। और ये पोटैटो हमने पील करके इस तरीके से कट करके ले लिया है। पाँच छः हमने टमाटर लिए हैं, एक इंच अदरक का टुकड़ा, दो हरी मिर्चें और कुछ लहसुन की कलियां ली हैं। इसका हम पेस्ट बना लेंगे। टमाटर ज़्यादा हो इसीलिए होते हैं क्योंकि ये सूप स्टाइल सब्जी है। और एक प्याज हमने फाइनली चॉप करके लिया हुआ है। इधर एक कढ़ाई ले ली है, उसमें दो टेबलस्पून हमने ऑयल डाला है, उसमें एक टीस्पून हमने ज़ीरा और हाफ टी स्पून हींग डाला है। जब ये भुन गया तब हमने उसमें फाइनली चॉप्ड अनियन ऐड कर दिया है। अनियन को भी हम अच्छे से भून लेंगे। फिर हम उसमें अपने टमाटर वाला जो पेस्ट है वो ऐड कर देंगे और फिर इसको अच्छे मिक्स करके हम इसको लिड लगा करके कुछ देर कुक होने देंगे ताकि इस मसाले का जो है ऑयल सेपरेट हो जाए। और ये देखिए हमारे मसाले का अच्छे से ऑयल सेपरेट हो चुका है, मसाला अच्छे तरीके से कुक हो चुका है। इस समय पर हम हाफ टी स्पून हल्दी ऐड कर रहे हैं, एक टीस्पून हमने इसमें लाल मिर्च पाउडर ऐड किया है, एक टीस्पून हमने इसमें धनिया पाउडर ऐड किया है और बस इतने ही मसाले इसमें जाते हैं। और ये जब मसाले अच्छे तरीके से भुन जाएं तो हमने जो साफ करके रखा हुआ हमारा Drumstick है और पोटैटो है वो अब इसमें डाल देंगे और एक टेबलस्पून हम इसमें सॉल्ट ऐड कर रहे हैं। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कीजिए और अच्छे से मिक्स करके इसको कवर करके पाँच दस मिनट के लिए लो फ्लेम पर हम कुक करने, कुक होने देंगे और ओकेजनली इसको स्टर करते रहेंगे ताकि हमारी सब्ज़ी नीचे से लगे ना। और ये देखिए अच्छे तरीके से मेरी जो सब्ज़ी है भुन चुकी है। अब इसमें मैं वो जो मूंग की दाल का पानी हमने निकाल कर रखा हुआ था उसे भी ऐड कर देंगे। और यदि आपके पास वो पानी सफिशिएंट है तो आप वो पानी ही ऐड करिए, मेरे पास थोड़ा कम था इसलिए मैंने इसमें एक ग्लास अलग से पानी भी ऐड किया है। और बस अब इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर दीजिए और लिड लगा करके पाँच सात मिनट लो फ्लेम पर कुक होने दीजिए। जिन्हें सूप पसंद आता है, जिन्हें टमाटर का टेस्ट पसंद है या धनिया टमाटर का शोरबा पसंद आता है, उन्हें तो ये सब्ज़ी बहुत अच्छी लगेगी। और ये देखिए पाँच सात मिनट हो चुके हैं, सब्ज़ी अच्छे तरीके से कुक हो गई है। इस समय मैं इसमें हाफ टी स्पून गरम मसाला और थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया ऐड कर रही हूँ और इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लीजिए। और ये सब्ज़ी हमारी बिल्कुल अच्छे से खाने के लिए रेडी हो चुकी है।
ये जो करी है, ये बहुत ही लाइट होती है खाने में। और ये देखिए, आपको मैंने इसकी करी दिखाई, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है और इसे इस तरीके से राइस के साथ सर्व कीजिए, बहुत टेम्पटिंग भी लगेगी और खाने में उतनी ही मज़ेदार होती है। आप बनाकर ज़रूर देखिए फ्रेंड्स, और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो please like, share and subscribe. Thanks for watching.